असलाम वालेकुम माई दियर स्टुडेंट्स सेकंड यर मैथमेटिक्स हम पढ़ रहे हैं और लेक्चर नमबर है 25 चैप्टर नमबर 4 एक्सराइज 4.2 डेरिवेटिव सही तो सेकंड यर की बुक से जो एक्सराइज हमारी चल रही थी 4.2 इसने हम इन शुरी दिया दा पिछल फाएज 5 का पहला दूसरा तीसरा कर दिया था अब हम करेंगे चौता पार्ट में है एक पावर 10 अन वर्स पिर यह एक पहली दिये पाच्वा पार्ट पिर एक छटा पार्ट एक्सक्राइज पावर तु इनको हम करेंगे आज हम मुगल अकैडमी की जाने से खुशाम अदी तो सवाल मैंने यहां लिख दिया है, तो सवाल जो है, यहां कि हमारे पास चौथा पार्ड है, य क्वर्टो ए की प्रावर 10 अंवर्स, इधर हम लिखेंगे डिफ्रेंशियेट विछ रेस्पेक्ट टू एक्स, तो पहला स्टेफ हमारा उता है, डी ए पॉंड डी एक्स लगा देंगे हम, इधर भी बी एपॉंड डी एक्स, ए की प्रावर 10 अंवर्स एक्स, अब यह पहला स्टेफ हमारा उता है, ए की प्रावर जो भी हो, यह एक्स रहती है, फिर इसकी प्रावर का डेरिवेटिव लेना होगा, तो पावर में है 10 अंवर्स, तो 10 अंवर्स का हम डेर यह पिछली किलास में मैंने आपको किताब से 10 inverse का derivative दिखाया था 1 प्लस 1 upon x square होता है यह value इसके नीचे लिख देंगे हम easy power 10 inverse x यह value इसके नीचे 1 प्लस x square यह आपका जवाब हो गया answer अब हम करते हैं अगला सवाल यह है पाँच्वा पार्ट तो पाँच्वे बार्ट में हमें value दीवी है पाँच्वे बार्ट में y equal 2 3 x square minus 1 नीचे दी 3 x square पर यहाँ पर root है 1 प्लस x square पहले एडल ना हो है पर 10 inverse है इसको पहले हम simplify करते हैं यह जो नीचे लिखा हो है 3 x square यह आप break कर दें हैं दोनों के नीचे लिखते हैं 3 x square दोनों के नीचे आ गया और यह जो value होती है 1 प्लस x square root है इसको पर यह half power आगा है यह 10 लुमस रहेगा यहां से यह दोनों कट गई सेम थी value यह 1 आ गया यह 1 यह 5 होगे अब differentiate कर दें differentiate with respect to x और यह जाएगा dy upon dx d upon dx यह minus 1 upon 3 d upon dx x के बार minus 2 यह 1 upon 2 है अब यह जाएगा d upon dx ln 1 plus x square d upon dx 10 and y 1 का derivative 0 होता है 1 upon 3 as it is इसकी power पहले आजाएगी एक power minus पिर ln का derivative होता है 1 upon में यह value 1 upon में आजाएगी और पिर जो 1 upon में होती है value इसका फिर अलग से derivative होता है 10 inverse का derivative 1 plus 1 upon x square आजाएगा अब मैं इसको लिखता हूँ minus minus plus होगा 2 upon 3 x के बार minus 3 यह 1 upon 2 रहेगा 1 upon 1 plus x square इसे 1 का 0 हो जाएगा derivative और x square का 2x होगा 1 upon 1 plus x square यह दोनों कड़ गए इसको plus कर देंगे हैं 2, 3 नीचे और x के बार plus 3 यह x आगे दर 1 plus x square 1 upon 1 plus x square बस्दी जवाब जाएगा आप चाहें दोस्का एलसें ले सकते हैं मगर किताब में यही जवाब दिया है अब यहाँ पर है x के उपर power x यह दोनों variable हैं उपर भी नीचे भी यह दर हम लिखेंगे यह taking ln, ln आने log होता है on both sides दोनों तरफ आपने log लिख दिया यहाँ ln y हो गया इधर भी ln आगे x के उपर x power यह ln की वह ऐसे power पहले आजाएगी property ln की power पहले अब हम करेंगे differentiate with respect to x df on dx ln y इसमें product का formula लगेगा x और ln x तो एक y और इभी तो इसका भी मैंने तरीका बताया था इसका derivative होगा 1 upon y फिर जो नीशे होदी है फिर इसका अलग से derivative dy upon dx तो x का derivative हम लेंगे ln x as it is x as it is ln x का derivative अब ये dy upon dx ये y इदर cross multiply हो जाएगा x का derivative 1 हो जाएगा ln x x as it is ये 1 upon x आगे ये दोनों कड़ी हैंगे ये y की value हम लिखेंगे x की पार x तो ये ln x तो रचा है यहाँ 1 बचा है इसमें हम ये करते हैं कि 1 को पहले लिख जाएगे ln x को बागे यहाँ पर दिवाद होगे अब इस अगले पार्ट में भी सेम ऐसे ही है तो आपने क्या लिखना है इदर taking ln on both side दोनों तरफ आप ln लागे अब हम इसमें ln y इधर भी हम लिखेंगे ln x और ये cos x ये ln y ये पावर पहले आजाएगे cos x ln x अब differentiate कर देंगे with respect to x तो d upon dx लगा देंगे इधर भी d upon dx आजाएगे cos x ln x अब इसका बाफी सावे नीचे लिखना होगे इधर बन पावर y आजाएगे और dy upon dx लिखेंगे फिर हम ये करेंगे कि ये दो values हैं product में ये u जाएगे ये v u जाएगे तो इसका रूल भी पारे समझा दिया था आपके ये पहरी value का derivative हम लेंगे तो cos x का derivative है फिर ये ln x रहेंगे as it is फिर cos x as it is ln x का derivative है ये y को हम cross multiply कर देंगे ये दूसरे दरफ y सरफ हर देंगे तो cos का derivative होता है minus sin x ये ln x और फिर उसके बाद है इकला सबी को cos x as it is ln x का derivative होता है अब इसमें y की value फूट कर दें तो y हमारे पास है x के उपर cos x पाद है ये value हम पहले लिखने हैं ये cos x और ये मीचे x आ जागा है ये minus sin आ गया sin आ गया और ये हो गया ln x ये आपका जवाब है तो आप ये बताइए कि ये video आपको कैसे लगी तो आपके जी इसको like करें अपने दोस्तों में एक वीडियो शेयर करें और मुगल academy को subscribe करें अल्ला ने गया